हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत स्वागत है। दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट्स के लगातार यहाँ पर कमेंट्स आ रहे हैं कि हमने कॉलेज में APPLICATION दे दी है, फिर समाज कल्याण विभाग में भी APPLICATION दे दी है, बट फिर भी हमारा जो फॉर्म है वो अभी तक डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी की तरफ से वेरीफाई नहीं किया गया है। इसके पीछे क्या रीज़न है कि हमें छात्रवृत्ति मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी? तो दोस्तों, यदि आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए दो मिनट पूरा देख लीजिए। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आपको यहाँ पर टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेने की आवश्यकता है, क्योंकि हम आपके लिए यूपी scholarship से संबंधित जो पल पल की अपडेट है वो लगातार लेकर आते रहते हैं। महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आपको लगातार प्रोवाइड की जाती है ताकि आप बिल्कुल भी यहाँ पर टेंशन ना लें और आपका जो सारा काम है वो आसानी से होता रहे। सो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। आपको पता ही होगा यहाँ पर काफ़ी बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स से APPLICATION ले ली गई है कॉलेजेस के द्वारा और आपका जो डेटा है वो कॉलेजेस के द्वारा समाज कल्याण विभाग को भी उपलब्ध कराया जा रहा है, ताकि जैसे ही आपके फॉर्म में कोई भी सस्पेक्शन है उसे जल्द से जल्द सॉल्व किया जा सके। और कई बार स्टूडेंट्स ये कमेंट्स कर रहे हैं कि फॉर्म वेरीफाई क्यों नहीं हो रहा। दोस्तों, एक चीज़ और मैं आपको क्लियर कर दूं कि फॉर्म वेरीफाई होने के बाद भी कई बार स्टेटस अपडेट ना होने की वजह से भी आपके स्टेटस में शो नहीं होता है कि आपका फॉर्म वेरीफाई हो गया है। ठीक है, कई बार ऐसा हो जाता है। और दोस्तों, कई बार ऐसा भी होता है कि हो सकता है कि scholarship के फॉर्म VERIFICATION की जो डेट है उसे कुछ दिन आगे भी बढ़ा दिया गया हो, ऐसा भी हो सकता है। और कई बार ऐसा होता है, जो कि मैंने आपको बताया था कि कई बार VERIFICATION होने के बाद भी आपके स्टेटस में शो नहीं होता है। एक या फिर दो या फिर तीन दिन के बाद वहाँ पर जो पिछली डेट होती है, ठीक है, वो वहाँ पर शो होती है, यानी कि जिस डेट में फॉर्म वेरीफाई किया गया होता है वही डेट शो होती है, लेकिन कई बार दो या फिर तीन दिन भी लग जाते हैं। तो दोस्तों, आपको बस थोड़ा सा यहाँ पर धैर्य बनाए रखना है और थोड़ा सा वेट कर लेना है। बहुत जल्द ही आपके जो फॉर्म है वो वेरीफाई हो जाएंगे। आपका फॉर्म सस्पेक्ट होने के बाद यदि आपने कॉलेज में APPLICATION दे दी है तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें पूरी तरह से, क्योंकि आपके जो फॉर्म है वो आपकी APPLICATION के आधार पर ही वेरीफाई कर दी जाएंगे। चाहे किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो, आप हमारे साथ इस तरह से बने रहिएगा, निश्चिंत रहिएगा, खुश रहिएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.